मित्रो आज हम चच्चा करने वीगली वीगली राशि फल यानि सब्ताइक राशिफल आठ मार्च को महाशिवरात्री आ रही है और महाशिवरात्री के दिन यदि आप लोग वैसे तो जर्रेली पूजा करते होंगे लेकिन मैं आपको आज विशेश पूजा 8 मार्च को बटा चाहते हैं तो आपको गुड का शिवलिंग बनाना और उसकी पूजा पार्ट आठ मार्च को महा शिवरात्री के दिन करना है और उसके बाद अगले दिन उस गुड को आप नदी में प्रवा कर दीजेगा यानि गुड का शिवलिंग बनाके जो भी व्यक्ति पूजा करेगा पुरान में लिखा है तो उसके घर के अंदर धन का भंडार भर जाएगा करियर में उसको उनती मिलेगी तो गुड के शिवलिंग बनाके गुड को हलका गरम करके उसमें तेल लगाके गुड का शिवलिंग बनाया जाता है तो उसकी पूजा होती है दूसरा देखा जाए त तो मिट्टी का शिवलिंग और मिट्टी कहां कि नदी की मिट्टी घर के अंदर ले के आनी है नदी के किनारे के मिट्टी उसका आपको पार्थिक शिवलिंग बना के उसके बाद उसकी पार्थि पूजा कहते हैं याने कि उसकी अगर आप पूजा करते हैं तो घर के अंदर क किलेश किसी भी तरह की नेगटिव एनरजी कोई भी वास्तु दोशो तो टिक ही नहीं पाएगा तो घर के अंदर आपको पार्थिक शिवलिंग याने नदी के किनारे की मिट्टी लाके उसका शिवलिंग बनाके महाशिवरात्री के दिन आप पूजा कीजेगा और वो जो आपका वास्तु दोश्करम खतम आपके घर के अंदर नेगटिव एनरजी खतम यानि हर चीज आपके घर के अंदर नेगटिव खतम हो जाएगी तीसरी चीज मिश्री का शिवलिंग बनाया जाता है और विवाहिक जीवन में शादी नहीं हो पा रही है या फिर कुछ विव खता करके मिश्री का शिवलिंग बनता है तो मिश्री का शिवलिंग की पूञें पाट करके यदि आप अगले दिन उसको परभा करेंगे और पती पत्नी यहा जिसकी शादी नहीं हो रही वह अगर तो कहीं ना कहीं उसका फल प्राप्त होगा साथि-साथ देखा जाए तो आपकी संतान है बुरी संगत में चली गई है संतान आलसी हो गई है संतान गुषसा बहुत करती है संतान से समंदित विद्या में इकागर्वुचित्था के कमए संतान बिमार बहुत रहती है तो आटे से बनावा शीवलिंग आटे के अंदर थोड़ा चना मिक्स करके आटे का बनावा शीवलिंग आप महाशिवरात्री के दिन बनाते हैं और पूजा पाट करते हैं अबिशे करते हैं उसके बाद अगले दिन नदी में प्रवा करते हैं तो संतान समंदी समस्याओं में भी आप राहत देखेंगे तो महाशिवरात्री के दिन जो आठ मार्च को आ रही है ये चार प्रियोग आप कर सकते हैं चलिए आप सब्ताइक राशी फल के बारे में चर्चा कर लेते हैं तो सब्ताइक राशी फल में देखा जाए आप बात कर लेते हैं मिथुन राशी की तो इस सब्ता सूरी के वह दे आने पड़ सकते हैं ऐसा योग बंड़ा दू-तिन बार लगाने पड़ेंगे एक बार में काम बनता हुआ नजर नहीं आ रहा है धनी की स्वास्तिक इस्तिति के बारे में बात करें तो इस सप्ता आपका यानि चार से 10 मार्च के बीच में आपका स्वास्ति आतियुत्तम रहेगा नित्य संगीत या इस तरह का कॉंसेप्ट में आप सरीक होने वाले कहीं जाने वाले हैं या फिर आपको कहीं न कहीं जिम का शौक लगेगा कुछ अपने फिजिकल एक्सराइज आप करने वाले हैं ऐसा योग नज सब्सक्राइब करें तो धनी की स्थि के बारे में बात करें तो धनी की इस्थि वही दो भागों मोज़्य बढ़ती है चार से लेकर 6 outta कर वान संसमन्दी कोई अपकी क्रैक हो सकती है अचानक मार्केट में फसावणा घन आपको स्वता ही मिल जाएगा आप चौक जाएंगे करियर में देखा जाए तो ये सब्ता आप मितुन डाशी को अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का फल मिलेगा एक तरह आप किसी क्लाइंट से आपके वाद विवाद हो सकते हैं किसी कलीक से वाद विवाद होंगे दूसर के साथ में नए क्लाइंट भी बनेंगे नए डील भी होगे और कुछ लोगों से आपके वाद विवाद भी होंगे याना अच्छा बुरा दोनों प्रकार का फल मितुन डाशी को यहां पर मिल रहा है आप बात करते हैं देखा जाए तो रिलेशन्शिप के बारे में मितुन अच्छा है